नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ दिनेश कुमार चारण। आप सबका इस YouTube चैनल हिंदी साहित्य के अध्ययन में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले मेरे इस चैनल हिंदी साहित्य का अध्ययन को सब्सक्राइब करें। अगर मेरे द्वारा बनाए गए वीडियो आपको पसंद आते हैं तो उसे लाइक करें और लोगों के साथ भी उसे शेयर करें। और अगर आप ये चाहते हो कि मैं इसी तरह के वीडियो बनाता रहूँ तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएँ। और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ कि राजनीति विज्ञान से जो स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उन्हें किन पुस्तकों का अध्ययन करना चाहिए, किस प्रकार की सामग्री का अध्ययन किया जाए, जिससे कि राजनीति विज्ञान में हम व्याख्याता के रूप में सफल हो सके। और ये किताबें जिन्होंने बताई है, उनका मैं परिचय आपको दूँगा। उनका नाम है जसकरण दान, जिन्होंने 2015 व्याख्याता भर्ती में राजनीति विज्ञान में सैंतीसवीं रैंक हासिल की थी। यानी कि जो बता रहे हैं वो एक सफल व्याख्याता है जिन्होंने सैंतीसवीं रैंक के साथ अपना स्थान बनाया था। तो उन्होंने कुछ किताबें आपके लिए मुझे बताई है जो मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। तो मोटा मोटी तौर पर अगर देखा जाए तो आपके पाठ्यक्रम में ये चीज़ें रखी गई है। कुछ राजनीतिक सिद्धांत है और राजनीतिक विचारक है और संविधान से संबंधित कुछ टॉपिक है और ग्यारहवीं और बारहवीं जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में किताबें चलती है वो रखी गई है और अवधारणात्मक अध्ययन कुछ और टॉपिक भी आपके पाठ्यक्रम में रखे गए। तो हमें ये देखना है यानी कि उनके द्वारा बताई गई किताबें कौन कौन सी है जो मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। सबसे पहली बात आ, मैं हमेशा ही बोलता हूँ और आज भी कहूँगा कि हमेशा तैयारी करते समय सबसे पहला काम ये करना है कि सबसे पहले हमें पाठ्यक्रम लेना है। जो पाठ्यक्रम आरपीएससी ने तय किया है उसी के अनुसार ही हमें तैयारी करनी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पाठ्यक्रम को डाउनलोड करेंगे और पाठ्यक्रम के बाहर एक भी सामग्री हमें नहीं पढ़नी है, कुछ भी तथ्य नहीं पढ़ने। हमेशा पाठ्यक्रम के अनुसार ही अध्ययन किया जाना चाहिए और उनके अनुसार सबसे पहले इन पुस्तकों का अध्ययन किया जाना चाहिए जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में चलती है, ग्यारहवीं और बारहवीं की किताबें हैं जो हमारे पाठ्यक्रम में रखी गई है राजनीति विज्ञान के लिए, तो उन किताबों का अध्ययन सारगर्भित रूप से किया जाना चाहिए। तो ये तो बहुत ज़रूरी है जो पाठ्यक्रम में रखी गई है उनका अध्ययन सबसे पहले किया जाए। उसके बाद में बात आती है भारतीय संविधान से संबंधित। भारतीय संविधान से संबंधित जितने भी टॉपिक आपके सिलेबस में है वो आपको कौन सी किताब में पढ़ पढ़ना है। एक भारतीय राज व्यवस्था के नाम से किताब आती है जिसके लेखक है एम लक्ष्मीकांत। एम लक्ष्मीकांत में उन्हीं टॉपिकों का आपको अध्ययन करना है जो टॉपिक आपके पाठ्यक्रम में रखे गए हैं। तो आपको संविधान से संबंधित जो भी सामग्री पढ़नी हो तो आप कौन सी किताब में पढ़ोगे, एम लक्ष्मीकांत नाम की ये किताब आती है।
भारतीय राज व्यवस्था के नाम से, उसका अध्ययन मतलब उसके माध्यम से आप संविधान से संबंधित जितने भी टॉपिक आपके पाठ्यक्रम में रखे गए उनका अध्ययन करोगे। उसके बाद में आते हैं राजनीतिक सिद्धांत। कुछ राजनीतिक सिद्धांत है जो आपके पाठ्यक्रम में रखे गए हैं। एक ओपी गाबा नाम से लेखक है जो राजनीतिक सिद्धांत पर उनकी एक महत्वपूर्ण किताब है, तो उसका अध्ययन आपको करना है। किसके लिए? राजनीतिक सिद्धांतों के लिए। आप सब परिचित होंगे इन ओपी गाबा से। और अगले हैं राजनीतिक चिंतक। अब राजनीतिक चिंतक जो जो भी आपके पाठ्यक्रम में रखे गए हैं तो उसके लिए भी आप ओपी गाबा की किताब का अध्ययन करोगे। मतलब राजनीतिक सिद्धांत और राजनीतिक चिंतक, इन दोनों के लिए आप ओपी गाबा की दो किताबें आती है, एक सिद्धांत के लिए अलग आती है और राजनीतिक विचारक या चिंतक के लिए अलग आती है। उसके बाद में एक और किताब जिसके लिए वो कहते हैं कि राजनीतिक विज्ञान का समग्र अध्ययन नाम से एक राजेश मिश्रा एक लेखक है जो इस प्रकार की किताब का लेखन करते हैं और उन्होंने ये बताया कि इस किताब का अध्ययन भी किया जाना आवश्यक समझा है उन्होंने। और अगले वो ये कहते हैं कि इन सार मतलब सारा पाठ्यक्रम इन पुस्तकों से पढ़ने के बाद में हमें क्या करना चाहिए। अरिहंत एक पब्लिकेशन है जो सोल्ड पेपर जो यूपीएससी और पीसीएस परीक्षा में राजनीति विज्ञान से संबंधित जितने भी सोल्ड पेपर है अरिहंत पब्लिकेशन के, उन सबको एक बार मिला लीजिए, ताकि क्या होता है कि उससे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। प्रैक्टिस अच्छी होने से आप उसे आसानी से कवर कर पाओगे, तो ये भी बहुत ज़रूरी है। और उसके बाद में आपके सिलेबस में इंटरनेशनल रिलेशन से संबंधित कुछ टॉपिक है, तो उसके लिए उन्होंने कहा है कि क्रोनो क्रोनिकल मैगजीन आती है, उसमें मंथली एक इंटरनेशनल रिलेशन के नाम से अलग टॉपिक आता है हर माह में, तो उसका अध्ययन इंटरनेशनल रिलेशन के रूप में किया जाना चाहिए, जो बहुत ही महत्वपूर्ण होगा और आपके लिए सफलता के लिए बहुत कारगर सिद्ध होगा। और अंत में शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान के लिए जैसा कि मैंने भी आपको बताया था कि वंदना जादौन एक सरल भाषा में लिखी गई बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक है। अगर आपने इस किताब को दो तीन बार पढ़ लिया है, क्योंकि इसकी अवधारणा को समझने के लिए, मतलब मनोविज्ञान की अवधारणा को समझने के लिए हमें वंदना जादौन का एक बार अध्ययन करना चाहिए, क्योंकि सरल भाषा में लिखी गई है। और उसके बाद में अगर आपने इस, इसको दो बार पढ़ लिया है तो उसको उसकी विस्तार से पढ़ने के लिए आप सुप्रिया गौड़ या फर्स्ट रैंक कोई भी दो में से किसी एक का अध्ययन कर सकते हो। हमेशा याद रखना है कि पाठ्यक्रम के अनुसार ही सामग्री का अध्ययन करना है, पाठ्यक्रम के बाहर हमें कुछ भी नहीं पढ़ना है। मतलब जो कुछ भी पाठ्यक्रम में है उसी का अध्ययन किया जाना चाहिए। तो आशा करता हूँ उनके द्वारा बताई गई किताबें आपके लिए आपकी सफलता में कारगर सिद्ध होगी। आज के लिए इतना ही। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।